Hello everyone, my name is Meet. आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज का जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है Railway Metro की तरफ से, बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन आ गया है। सबसे पहले आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ, तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंच जाए। बात करिए हम रिक्रूटमेंट की। सबसे पहले बात करते हैं कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो ऑल इंडिया की मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर 10 से 12 टाइप की वैकेंसीज को आउट किया गया है। सबके लिए एज लिमिट भी बिल्कुल डिफरेंट है, क्वालिफिकेशन भी बिल्कुल डिफरेंट है, सैलरी भी अलग-अलग है हर एक पोस्ट के लिए। तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना, तभी जाके पता चलेगा कौन-कौन सी वैकेंसीज के लिए क्या एज लिमिट है और क्वालिफिकेशन क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ना ही कोई एग्जाम होगा, ना ही कोई एप्लीकेशन की फ़ी आपको पे करनी है, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। एलिजिबल है, अप्लाई ज़रूर से कर लेना। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा काफ़ी सारे नए डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ गई है, जिसमें आपके स्टेट की वैकेंसीज अलग आ गई है, सेंटर की अलग। साथ ही साथ मैं अपनी ऑफिशियल साइट पर अपडेट कर देती हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर मिल जाएगा, वहाँ ज़रूर विजिट करते रहा कीजिए। अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली आप वहाँ पर वैकेंसीज को चेक कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम बात करते हैं रिक्रूटमेंट की, जो कि Railway Metro की तरफ से बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन आ गया है। अप्लाई करना भी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई नहीं करना है, ना ही ऑफलाइन करना है। ईमेल के थ्रू अप्लाई करने को बोला गया इस बार। इनकी जो ईमेल आईडी मेंशन है नोटिफिकेशन पर, उस ईमेल आईडी पर आपको अपना सीवी सेंड करना है। उसके साथ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट आपने स्कैन करके जो है वो सेंड कर देने हैं इनको, जिसमें आपके क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट होंगे, ID proof, latest passport size photograph के साथ। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट अप्लाई करने की है 8 फरवरी 2021, 8 फरवरी 2021 तक आपको अप्लाई कर लेना है। अब बात करते हैं यहाँ पे पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन की and post wise age criteria और यहाँ पर सैलरी की। सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट वाइज एज लिमिट क्या रहने वाली है। सबसे पहले जो पोस्ट है वो सुपरवाइजर की है, उसमें आपकी मैक्सिमम जो एज है वो 40 है, आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम जितनी मर्जी हो 18, 19, 20 जितनी मर्जी हो आप अप्लाई कीजिए, मैक्सिमम 40 है। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है सेक्शन इंजीनियर एसएनटी के लिए, इसके लिए 61 मैक्सिमम है। उसके बाद सीनियर सेक्शन इंजीनियर के लिए, सेक्शन इंजीनियर सिविल के लिए भी वैकेंसीज आई हुई है, इसके लिए भी मैक्सिमम आपकी 61 एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो पोस्ट आई हुई है वो चीफ ट्रैफिक कंट्रोलर की है, इसके लिए मैक्सिमम 62 आपकी एज है, आप अप्लाई कर सकते हो। असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है, इसके लिए मैक्सिमम 45 वाले अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है स्टेशन मैनेजर की, इसके लिए मैक्सिमम 41 है, आप अप्लाई कीजिए। सिलेक्शन प्रोसीजर, इसमें आपका एग्जाम नहीं होगा, एप्लीकेशन फ़ी तो है ही नहीं जो मैंने आपको पहले भी बता दिया, एग्जाम भी नहीं होगा, सिर्फ इंटरव्यू होने वाली है, उसी के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाली है। पोस्ट मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है एज लिमिट के साथ। अब बात करते हैं यहाँ पे सैलरी क्या रहने वाली है पोस्ट वाइज, और उसके अलावा क्वालिफिकेशन यहाँ पर किस पोस्ट के लिए क्या रहने वाली है। सबसे पहले आप बात करते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज की। तो ये नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें 127 वैकेंसीज आउट की गई हैं। सैलरी इसमें आपकी 41,800 से 1,32,300 आपकी सैलरी रहने वाली है। ये पोस्ट वाइज सैलरी है, आप हर एक पोस्ट के अकॉर्डिंगली नोटिफिकेशन में ज़रूर चेक कर लेना। तो हर क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज है यहाँ पे। जैसे जो पहली पोस्ट है वो है असिस्टेंट मैनेजर की, इसमें अगर आपने डिग्री या फिर डिप्लोमा किया हुआ है सिविल में तो आप अप्लाई कीजिए। नेक्स्ट पोस्ट है स्टेशन मैनेजर की, इसके लिए अगर आपने बैचलर डिग्रीज और या फिर अगर आपने थ्री इयर्स का डिप्लोमा किया हुआ है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में या mechanical, electrical, electronics and communication में तो आप अप्लाई कीजिए। नेक्स्ट पोस्ट है चीफ ट्रैफिक कंट्रोलर की वैकेंसीज है, इसके लिए अगर आपने बैचलर डिग्री या फिर थ्री ईयर का डिप्लोमा किया हुआ इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अगली जो पोस्ट है वो है सीनियर सेक्शन इंजीनियर की, इसके लिए अगर आपने डिग्री या फिर डिप्लोमा किया हुआ है इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, टेलीकम्युनिकेशन में या फिर मैकेनिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स में या इलेक्ट्रिकल में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सेम इसी तरह से जो सेक्शन इंजीनियर की वैकेंसीज है उसके लिए भी सेम एलिजिबिलिटी है। उसके बाद सीनियर सेक्शन इंजीनियर सिविल के लिए जो पोस्ट है इसके लिए अगर आपने डिग्री या डिप्लोमा किया हुआ है सिविल में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट है सेक्शन इंजीनियर सिविल की है, इसके लिए भी डिग्री या डिप्लोमा सिविल में आपने किया, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से जो senior section engineer S and D के लिए वैकेंसीज है उसके लिए अगर आपने डिग्री या डिप्लोमा किया हुआ इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। सिलेक्शन प्रोसीजर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इंटरव्यू होने वाली है, उसी के बेसिस पे सिलेक्शन होने वाली है। अगर आप एलिजिबल है ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। महामुंबई मेट्रो ने ये वैकेंसीज है जिनको आउट किया है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ईमेल के थ्रू आपको अप्लाई करना है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे नए नोटिफिकेशन आए हैं, नेक्स्ट वीडियोस भी आ रही है। बाकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली मैं वेबसाइट पर अपडेट करके आ चुकी हूँ। अलग-अलग वैकेंसीज जो कि स्टेट की अलग आई है, सेंटर की अलग आई है, हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली आप वैकेंसीज को हमारी ऑफिशियल साइट है W W W dot Glory dot com पर जाकर चेक कर सकते हैं। अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली वैकेंसीज को चेक करके अप्लाई भी जरूर करना है। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना, बिकॉज आपको हर एक नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे, इसलिए आपको सब्सक्राइब जरूर कर लेना है बेल आइकन को प्रेस करके। इसके अलावा इंस्टा पे जरूर फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.